How are you only UPSC पे मैं अमरीश शुक्ला आपका स्वागत करता हूँ। उम्मीद करता हूँ कि अच्छे होंगे। आज के इस क्लास में हम कोई जो है स्पेशल सब्जेक्ट नहीं ले रहे हैं, लेकिन जैसा कि आप जानते हैं कि UPSC की तैयारी करने वाला जो एस्पायरेंट होता है उसके लिए हर मुद्दा एक सिलेबस है, एक विषय है। आज हम एक विशेष मुद्दे पर बात करेंगे। पाकिस्तान पीओके में एक बांध बना रहा है जो कि स्ट्रेटजिक पॉइंट है और भारत ने उस पर अपना कड़ा प्रतिक्रिया दिया है। हालांकि उस बांध को बनाने में चाइना उसकी मदद कर रहा है पाकिस्तान की। तो उस पूरे मसले को समझेंगे कि बांध का नाम क्या है, किस नदी पर बन रहा है और वो भारत उसका विरोध क्यों कर रहा है और वो विरोध कहाँ तक जायज़ है। तो आज की इस क्लास में हम यही समझेंगे। ये परीक्षा के दृष्टिकोण से बहुत महत्वपूर्ण है, जितना मेंस के लिए उतना ही ज़्यादा ये प्री के लिए भी महत्वपूर्ण है। तो आइए देख लेते हैं कि पूरा मामला क्या है।
नमस्कार विद्यार्थियों, इस विशेष कक्षा में आपका स्वागत है। हम आज की इस कक्षा में कुछ विशेष बात करेंगे जो बहुत महत्वपूर्ण है, खासकर UPSC के जो एस्पायरेंट्स जो UPSC की तैयारी कर रहे हैं उनके लिए बहुत महत्वपूर्ण है। तो ये देख लेते हैं कि पूरा मामला क्या है। यहाँ पर आपको दिख रहा होगा दियामर बाशा परियोजना के बारे में लिखा हुआ, ये हेडिंग है आपकी दियामर बाशा परियोजना। इसको समझने से पहले पहले मैप देख लेते हैं कि मामला है क्या, उसके बाद में चीज़ें ज़्यादा आसानी से समझ में आएंगी। ठीक है, तो ये आपको मैप दिख रहा है। मैप में यहाँ आपको अफगानिस्तान दिख रहा है, ये इस्लामाबाद दिख रहा है जो कि पाकिस्तान का हिस्सा है, और ये आपको दिख रहा है नंगा पर्वत यानी कि जो इंडिया का ये पार्ट है, ये आपको पूरा पाकिस्तान दिख रहा है, और ये दिख रहा है आपका दियामर बाशा डैम। ठीक है, तो ये मैप आपने देख लिया, अब आप समझ गए होंगे कि मामला क्या है। जैसा कि आप जानते हैं कि भारत में एक राज्य है Jammu and Kashmir, J and K। ठीक है, ये एक राज्य है, इसका एक हिस्सा जिसे हम पाकिस्तान ऑक्यूपाइड कश्मीर कहते हैं, पीओके, उस पर पाकिस्तान का भी कब्जा है। ठीक है, तो उस पार्ट में जो है, जो जगह है गिलगिट और बाल्टिस्तान जगह है, तो उस पर क्या है, पाकिस्तान का कब्जा है। इसी जगह पर पाकिस्तान एक डैम बना रहा है जिसका नाम है दियामर बाशा डैम। तो पीओके में गिलगिट बाल्टिस्तान के पास में पाकिस्तान एक डैम बना रहा है जिसका नाम है दियामर बाशा डैम। तो ये तो हो गई भूमिका। अब यहाँ से आपको बात आगे समझना है। मेन मुद्दे पर पहुंचने से पहले थोड़ा सा इसके बैकग्राउंड के बारे में मैं आपको बता दूं। इस डैम को बनाने के लिए पाकिस्तान बहुत दिन से लगा हुआ है, बहुत परेशान है, लेकिन डैम को बनाने में जो खर्चा है वो बहुत ज़्यादा है, इसलिए लगातार ये काम पिछड़ता रहा। लेकिन पाकिस्तानी सेना का जो आर्थिक विंग है यानी कि जो इकोनॉमिक विंग है, उसने फिर से काम शुरू किया और इस काम में उसकी सहायता दिया चीन ने। चीन ने उसकी सहायता की, और सहायता किस बेसिस पर की, चीन एक परियोजना को आगे बढ़ा रहा है जो चीन की बहुत ही महत्व महत्वाकांक्षी परियोजना है जिसका नाम है O B O R, ठीक है, ओ बी ओ आर, ये जो परियोजना है ये चाइना के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण परियोजना है। चाइना चाहता क्या है, वन बेल्ट वन रोड, ये जो इसका पूरा नाम है, ये चाइना चाहता ये है कि जल मार्ग, स्थल मार्ग और वायु मार्ग, ये तीनों जोड़ करके वो चीन से लेकर के सीधे मध्य एशिया में पहुंचना चाहता है, ताकि जो पूरा एक व्यापार का एक रूट, रूट विकसित हो सके। पुराने काल में जो है एक सिल्क रूट हुआ करती थी, तो पाक जो चाइना है वो इसलिए समर्थन कर रहा है इसका, क्योंकि वो अब चूंकि अगर चाइना को मध्य एशिया में पहुंचना है तो उसको पाकिस्तान के साथ जो है बनाना होगा, पाकिस्तान के साथ उसको जो है समझौते करने होंगे। इसी के तहत एक ओ बी ओ आर में एक प्रोग्राम है CPEC, China Pakistan economic corridor, इसका नाम है चाइना पाकिस्तान इकोनॉमिक कॉरिडोर। तो इसी के तहत जो है चाइना ने यहाँ पर मदद करने के लिए अपना हाथ बढ़ाया है। और ये मुद्दा इसलिए जो है बड़ा हो गया क्योंकि भारत ने इस पर अपना कड़ा प्रतिरोध जताया है, जो कि जायज भी है। तो मुझे लगता है कि भूमिका बन गई है, अब हम पूरी बात शुरू कर सकते हैं। तो अब यहाँ से हम पूरी बात शुरू कर लेते हैं। हाल ही में भारत सरकार ने पीओके स्थित गिलगित बाल्टिस्तान को अपना अभिन्न अंग बताते हुए चीन और पाकिस्तान के साझा बांध निर्माण पर कड़ा प्रतिक्रिया दिया है। यह बांध सिंधु नदी पर पाकिस्तान बना रहा है। किस नदी पर? सिंधु नदी पर, ठीक है। तो ये आप याद रखेंगे, ये सवाल बन करके आएगा आपके जो है पेपर में। किस नदी पर है? सिंधु नदी पर है, ठीक है, जिसमें उसकी आर्थिक मदद चीन कर रहा है। चीन ने इस मसले पर स्थानीय लोगों के विकास का हवाला देकर के भारत के विरोध को हल्का करने की कोशिश की है। जब भारत ने कड़ी प्रतिक्रिया दी, अपना कड़ा विरोध दर्ज कराया, तो वर्ल्ड कम्युनिटी को चाइना ने बताया चूंकि वहाँ के जो स्थानीय लोग हैं पीओके के, उनके विकास के लिए डैम बनाया जा रहा है, ताकि वर्ल्ड कम्युनिटी में जो भारत का प्रति-, विरोध है, प्रतिक्रिया है, उसको हल्का किया जा सके। ये चाइना का कुटिल चाल है, ठीक है। आगे देखते हैं यहाँ पर चीन और पाक एक साथ क्यों है, ठीक है। तो ये बात मैंने आपको थोड़ा समझाई थी। चीनी परियोजना O B O B O R यानी कि वन बेल्ट वन रूट का एक हिस्सा है सीपेक, जिसका मतलब चीन पाकिस्तान आर्थिक कॉरिडोर है। इस परियोजना के द्वारा चीन बलूच, अफगान, ग्वादर और सिंजियांग प्रांत को जोड़ना चाहता है। इससे पाकिस्तान को कई फायदा नजर आ रहा है। इस परियोजना के तहत चीन पाकिस्तान में सड़क, रेलवे ट्रैक, हवाई अड्डे आदि बनाएगा। यानी कि इस परियोजना के तहत चाइना जो है कई अन्य विकास के काम जो है, जो कई इंफ्रास्ट्रक्चर इंफ्रास्ट्रक्चर वाले विकास हैं, इंफ्रास्ट्रक्चर वाले, वो पाकिस्तान में वो करेगा, क्योंकि माल की सप्लाई के लिए या जो बलूचिस्तान में जो चाइना ने पूरा वहाँ से खनिज निकाला है उसको ले जाने के लिए सड़क भी तो चाहिए, तो वो काम भी जो है करेगा। हालांकि पाकिस्तान को ये लग रहा है कि उसका फ़ायदा हो रहा है, लेकिन उसको ये नहीं पता है कि चाइना उसकी, ठीक है, ले रहा है, क्योंकि चाइना कभी भी अपना नुकसान करके कोई सौदा नहीं करता है, ठीक है। अब यहाँ पर पूरा मामला ये समझ लेते हैं कि भारत इस पर विरोध क्यों कर रहा है, भारत की समस्या क्या है। तो सर्वविदित है कि पीओके भारत का भारत का हिस्सा है, ठीक है, तो मैंने शुरुआत में आपको बता दिया। अतः इस भूमि पर कोई और देश आर्थिक गतिविधि कैसे कर सकता है, जायज सवाल है, क्योंकि वो एक विवादित मामला है और वो कश्मीर का पार्ट है और कश्मीर भारत का एक राज्य है, अतः उस पर चाइना या पाकिस्तान डैम कैसे बना सकता है। दूसरी बात यह है, चूंकि पीओके स्ट्रेटजिक पॉइंट है, जैसा कि आप अभी आपने मैप में देखा कि वो बिल्कुल टॉप पर है इंडिया के, तो वो सुरक्षा के दृष्टिकोण से बहुत ज़्यादा खतरा हो जाएगा। अतः भारतीय सुरक्षा के दृष्टिकोण से चीन का इतना करीब आना भारत के लिए चिंता का विषय है, ठीक है। तो कहीं ना कहीं चाइना इस कोशिश में लगा हुआ है कि भारत को हर तरफ से घेरा जाए, चाहे उसका नेपाल के साथ संबंध हो या ओ बी ओ आर हो, सीपेक हो या पर्ल ऑफ स्ट्रिंग जो बना रहा है, ये सारी चीज़ें कहीं ना कहीं भारत को घेरने की कोशिश की जा रही है और भारत का जो इसमें विरोध है वो बहुत ही जायज़ है। एक और बात यहाँ पर समझ लेते हैं कि ये डैम भारत के लिए बहुत खतरनाक क्यों साबित हो सकता है। जैसा कि आप यहाँ पर मैप पर देख पा रहे होंगे कि ये जो डैम है ये बिल्कुल पहाड़ी पर बना हुआ है, ये पहाड़ आपको दिख रहा है, ठीक है, नंगा पर्वत के ऊपर। अब सोचिए कि यहाँ पर एक डैम बनाया जा रहा है। डैम में आप जानते हैं कि बहुत सारा पानी इकट्ठा किया जाता है। अब इस सिंधु नदी का जो पानी आएगा इसको यहाँ पर डैम में इकट्ठा किया जाएगा और उसके बाद में इसका, इस पर जो है बिजली परियोजनाएं बनाई जाएंगी, सिंचाई परियोजनाएं बनाई जाएंगी। अब आप ये जानते हैं कि पाकिस्तान की स्थिति कैसी है, वहाँ पर अतिवादी मिलिटेंट की संख्या बहुत ज़्यादा है और कहीं ना कहीं वो सरकार भी चला रहे हैं। अब कल को अगर पाकिस्तान जानबूझ करके इस डैम को जहाँ पर पानी इकट्ठा करे और तोड़ दे, जानबूझकर तोड़ दे, तो भारत का आधा जो है, आधा भारत पानी में बह जाएगा। ये बहुत बड़ा एक जो है संकट हो सकता है देश के लिए, ठीक है। क्योंकि आप देख रहे हैं कि जो ढलान है वो इस इधर तरफ है, यानी कि भारत की तरफ है। पाकिस्तान का ये जो पार्ट है एकदम पर्वत पे ऊंचाई पर है, ठीक है। तो अगर ये डैम बना करके और पाकिस्तान ने जानबूझ करके तोड़ दिया या आतंकवादियों ने ही तोड़ दिया तो भारत को बहुत ज़्यादा आर्थिक नुकसान हो सकता है। तो कहीं ना कहीं इस डैम का भारत का विरोध जायज़ है और होना चाहिए।
तो परीक्षा के दृष्टिकोण से जो महत्वपूर्ण चीज़ें हैं वो क्या है कि दियामर बाशा डैम जो है कहाँ पर बन रहा है, गिलगित बाल्टिस्तान में बन रहा है। दूसरी बात यह है सिंधु नदी पर बन रहा है। जो तीसरी महत्वपूर्ण बात है वो सीपेक है, जिसको आपने समझ लिया कि चाइना पाकिस्तान इकोनॉमिक कॉरिडोर। चौथी महत्वपूर्ण बात है ओ बी ओ आर। तो ये जो है आपको मेंस में सवाल भी इस पर मिल सकता है, खासकर जो आई आर वाला सेक्शन है या इंटरनल सिक्योरिटी वाला सेक्शन है, ठीक है। आई आर या आई एस वाले सेक्शन में आपको मिल सकता है सवाल मेंस के रूप में, क्या हो सकता है कि प्रारंभिक परीक्षा में ही आपसे पूछ लिया जाए, ठीक है। तो ये बहुत ही महत्वपूर्ण था और ज्वलंत मुद्दा था, इसलिए मैंने इस पर एक वीडियो बना दिया। अगर आपको ये पसंद आया हो तो आप इसको लाइक कीजिए, शेयर कीजिए अपने दोस्तों के पास और अपनी राय comment बॉक्स में ज़रूर दीजिए। बाकी इसी तरीके से अच्छे अच्छे क्लास वीडियोस और इम्पोर्टेंट बातें देखने के लिए हमारे चैनल के साथ जुड़े रहिए। अगर अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसको सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन भी प्रेस कर लीजिए ताकि सबसे पहले आपको वीडियो मिले। धन्यवाद।